नमस्कार, मैं अविनाश सिद्धार्थ, आप देख रहे हैं The Netizen News. आज हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों से रूबरू होने के लिए पूर्व राज्यपाल एवं वर्तमान मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी के अध्यक्ष डॉक्टर अज़ीज़ कुरैशी जी मौजूद हैं। सर, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
थैंक यू.
सर, इस समय पूरे देश में सबसे ज्वलंत मुद्दा CAA और NRC है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये जो कानून बनाए हैं, ये बनाने जा रहे हैं, ये सरासर हमारे संविधान बनाने वालों से धोखा है, कुठाराघात है। संविधान जब बनाया गया था तो पूरे मुल्क के, हमारे देश के इतिहास को, भविष्य को, पास्ट को और यहाँ रहने वाले तमाम इंसानों को, लोगों को, सारे वर्ग वर्गों को, सारी बातों को ध्यान में रख के बनाया गया था। और इसलिए प्रीएम्बल में कहा है, we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign democratic republic. Secular और सोशलिस्ट का वर्ड बाद में जोड़ा गया, इंदिरा जी ने जुड़वाया इसको आगे। और उसमें जो ख़ास बात जो है कि प्रियम्बल जो बनाया गया, ये पंडित नेहरू की नौ साल पहले की तकरीर थी, जिसमें इंडिकेट किया था उन्होंने कि हमारा संविधान किस तरह का होगा। तो संविधान का प्रियम्बल जो बनाया गया पंडित नेहरू की स्पीच की बुनियाद पर है वो, जिसमें कहा गया है कि justice, social, economic and political. दूसरा ख़ास बात जो है, liberty of thought, expression, belief, faith and worship. तीसरी खास बात यह कि equality of status and of opportunity and to promote and to promote that among all. इन जो रूह है संविधान की, इसको उन्होंने बिल्कुल मर्डर कर दिया है मतलब।
गोली चली और उसे राम भक्त कहा जा रहा है, तो इस पर सर क्या क्या ये अब राजनीति, धर्म की राजनीति हो गई है क्या?
जी जी। गोडसे भक्त को रामभक्त कहना अगर है तो गोडसे भक्त है वो तो आगे। महात्मा गांधी की शहादत के बाद भी जो इस मुल्क में एक जंग चल रही है, संघर्ष हो रहा है गोडसेवाद और गांधीवाद के विरुद्ध बीच में, वो ख़त्म अब तक नहीं हुआ है। मतलब महात्मा गांधी को जब मारा था गोडसे ने, तो उसने कहा था जय राम।
महात्मा गांधी तीन गोली खाकर शहीद हुए थे, उनके मुँह से क्या निकला था? है राम। तो जय राम और है राम, ये जो संघर्ष लड़ाई चली थी, आज तक चल रही है वो लड़ाई बाकी है अपने। और जनता को फैसला करना है भारत की कि उन्हें गोडसे का जयराम चाहिए या महात्मा गांधी का है राम चाहिए।
सर, मौजूदा सरकार उत्तर प्रदेश धार्मिक अनुष्ठानों पे इतना पैसा खर्च कर रही है और वहीं पे 118 महिला हेल्पलाइन की 400 महिला कर्मियों को सात से आठ महीने का वेतन नहीं मिला, तो सर इस पे आप क्या कहेंगे?
क्रिमिनल एक्ट है, जुर्म है ये, आपराधिक काम काम है उनका या कि ये, और कोई अधिकार नहीं है किसी सेकुलरिज्म की, सेकुलर मुल्क की सरकार को, जहाँ लोग भूखे मर रहे हों, रोज़गार नहीं हो, बच्चों को दवाएँ नहीं मिल रही हों, ऑक्सीजन नहीं मिल रही हो, सैकड़ों लोग बच्चे मारे जा रहे हों बीमारी के तहत, और कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं हो, वहाँ किसी एक विशेष धर्म पर इतना भारी रकम खर्च करना हिंदुस्तान के सेकुलर संविधान के बिल्कुल अगेंस्ट है, उसकी रूह के अगेंस्ट है, और एक बिल्कुल क्रिमिनल एक्ट है ये। मतलब
सर, ये अभी हाल ही में जो नया बजट आया है सीतारमण जी द्वारा, ये उन्होंने बताया है कि मध्यम वर्ग के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, बहुत ही लाभकारी बजट है, तो इस पे सर आपने देखा होगा, तो आपका क्या व्यक्तिगत?
देखिए, हमारे जो वित्त मंत्री हैं, उन्होंने जो भाषण दिया, सबसे लंबा भाषण है इतिहास में, ढाई घंटे का भाषण आज तक किसी ने नहीं दिया, किसी वित्त मंत्री ने ढाई घंटे का भाषण आज तक नहीं दिया। और उनकी भाषण की तीन बातें खास हैं उनकी, उन्होंने पेश की हैं, aspiration, economic development and care, ये उनके मुद्दे बताए थे उन्होंने तीन। लेकिन एस्पिरेशन को मैं कहता हूँ फ्रस्ट्रेशन, डेवलपमेंट को इकोनॉमिक डिजास्टर, उन केयर को मैं कहता हूँ इनकॉम्पिटेंस। ये होना चाहिए इसके लिए आके। और ये बजट जो आपका है उन्होंने पेश किया है, ये बीच समंदर में जहाँ चारों तरफ तूफान आ रहा हो और एक डूबता हुआ जहाज़ है, और डूबते हुए जहाज़ से जो सिग्नल जाते हैं एसओएस के भेजे जाते हैं आसपास के लोगों, सारे लोगों को बचाने के लिए, तो ये बजट उनका एसओएस है एक डूबते हुए जहाज़ का, लेकिन ये पूरी कौम को डुबा देगा, नेशन को डुबा देगा, बचा नहीं पाएगा ये।
जी।
मतलब ये
सर, ये NRC और CAA का जो धरना चल रहा है, तो इसका एक क्या भविष्य क्या है इसका, इसका क्या रिजल्ट निकलेगा? आदमी एक परिकल्पना कर लेता है, तो आपने क्या इसका कुछ?
इसका इसका रिजल्ट और तो जो निकलेगा जो निकलेगा, एक रिजल्ट इसका ये है कि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक यहाँ के लोगों में और ख़ासतौर से महिलाओं में, नौजवानों में एक जज्बा जाग गया है।
एक वलवला जाग गया है उनके अंदर कि हम अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करते रहेंगे, चाहे उसके लिए हमें बड़े से बड़ा से बड़ा बलिदान क्यों नहीं करना पड़े। क्योंकि महिलाओं ने पहली बार शो किया है, ये देश है कमला नेहरू का, सरोजिनी नायडू का, कस्तूरबा गांधी का, महारानी झांसी का, बी अम्मा का, ये उन्होंने शो किया है कि और देश की महिलाएँ जाग गई हैं। और सबसे ख़ास बात यह है कि देश का विद्यार्थी सीना ठोक के सामने आ गया है। देश के विद्यार्थियों ने, स्टूडेंट कम्युनिटी ने ये तय कर लिया है कि इस अन्याय को हम इस देश से मिटा के रहेंगे, इस अन्याय का राज जो चल रहा है इसे ख़त्म करके रहेंगे। और ये बड़ा, बहुत बड़ी उम्मीद है हमारी, भविष्य की सारी उम्मीद जाग गई मेरी इस वजह से, क्योंकि जहाँ जहाँ विद्यार्थी जाग जाएँ, जहाँ स्टूडेंट कम्युनिटी बेदार हो जाए, तो फिर उस उस आने वाले इनकलाब को कोई नहीं रोक सकता।
सर, कुछ विभागों में निजीकरण किया जा रहा है, जैसे रेलवे हो गया, बीएसएनएल में लोगों को रिटायर कर दिया गया पचास साल के ऊपर जिन्होंने सर्विस हो गई थी। और सर ये क्या कहते हैं, जो भी निजीकरण जैसे एलआईसी भी अब बिकने के कगार पर है।
देखिए, जो सरकार खोखली हो, निकम्मी हो, इसके पास अपना कोई आर्थिक कार्यक्रम नहीं हो, जो सरकार गुलाम हो, गिरवी हो, कुछ मुट्ठी भर पूंजीपतियों के हाथों में, इसके अलावा क्या कर सकती होगी। जो ख्वाब थे पंडित नेहरू के, हमारे देश के, दृढ़ निश्चय था हमारा कि हमने हर बड़ी इंडस्ट्री का राष्ट्रीयकरण किया था कि कुछ पूंजीपति नहीं, सारे ही देश, सारा कौम उसकी मालिक होगी। इन्होंने इस ख्वाब को चकनाचूर कर दिया, रेलवे को बेच दिया, एयरलाइंस को बेच दिया, टेलीफोन को बेच दिया, एलआईसी को बेच दिया, प्राइवेट अब डेढ़ सौ ट्रेन प्राइवेट चलाने जा रहे हैं, इस बजट में आया है।
जी।
मतलब ये
सर अंतिम सवाल, आप हमारे चैनल के माध्यम से क्या संदेश देना चाहेंगे हमारे श्रोताओं को, देशवासियों को?
मजरूह का एक शेर है, सुतून दार पे रखते चलो सरों के चिराग, सुतून दार पे रखते चलो सरों के चिराग, जहाँ तलक सितम की ये स्याह रात चले। सुतून दार पे रखते चलो सरों के चिराग, जहाँ तलक सितम की ये स्याह रात चले।
तो।